आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ लीची से बनने वाला एकदम ताज़ा और फ्रेश जूस बनाने का आसान तरीका। लीची ज़्यादातर गर्मियों के सीज़न में ही मिलती है। ये खाने में बहुत ही मीठी और जूसी होती है। इसमें विटामिन ए और सी अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। इसे लोग वेट लॉस में भी खाते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने 500 ग्राम लीची ली है। लीची हमने बिल्कुल पकी हुई ली है। जब हम पकी लीची लेते हैं तो ये बहुत ही मीठी होती हैं। अगर हम थोड़ी ग्रीन कलर की लीची लेंगे तो वो खट्टी होती हैं। तो याद रहे, जूस बनाने के लिए हमें एकदम पकी हुई लीची लेनी है। और जब हम मार्केट से लीची लाते हैं तो इस प्रकार से डंठल में लगी हुई लीची हमें मिलती हैं। तो हम क्या करेंगे, डंठल से लीची को अलग कर देंगे। तो लीजिए, हमने सभी लीची को डंठल से अलग कर दिया है। तो चलिए अब हम इन्हें धोते हैं। तो धोने के लिए हमने एक बर्तन में पानी ले लिया है और इस पर हम लीची को डाल देंगे। लीची को पानी में डालने के बाद हम इसे हाथों से रगड़ के अच्छे से धो लेंगे, जिससे कि इसमें जितनी भी गंदगी होगी वो सारी हट जाएगी। लीची को हमने अच्छे से धो लिया है। तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो चलिए अब हम लीची को छीलते हैं। तो इसके लिए हम एक लीची लेंगे और इसके ऊपर का ये जो पार्ट है इसको निकाल देंगे और फिर एक चाकू से इस पर कट लगाएँगे और इसके जो ऊपर का पल्प है उसको अलग कर देंगे और इसका बीज अलग कर देंगे। इसी प्रोसेस से हम सभी लीची को छील लेंगे और इसका बीज अलग कर देंगे और पल्प को इस बोल में डालते जाएँगे। इसी प्रकार हमने लीची का सारा पल्प निकाल लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार और फिर हम उसमें इस पल्प को डाल देंगे। पल्प डालने के बाद अब हम डालेंगे इसमें दो बड़े चम्मच चीनी और चीनी डालने के बाद हम डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच काला नमक और आधा नींबू का रस और फिर हम डालेंगे इसमें आधा कप पानी। अब हम इसका ढक्कन लगा के इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो लीची का जूस बनके हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे ग्लास में सर्व करते हैं। तो ग्लास में हम डालेंगे आइस क्यूब और फिर हम डाल देंगे लीची का जूस।
अब हम इसे डेकोरेट करेंगे लेमन स्लाइस से। तो लीजिए, एकदम ताज़ा और हेल्दी लीची का जूस बनके हमारा तैयार हो गया है। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे ज़रूर क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।